Hi everyone, welcome back to Parcham. I am Richa. आप में से इन्यूमरस बच्चे बहुत समय से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैम Central Government Schemes पिछले छः महीने की कवर करवा दीजिए, तो चलिए हाजिर हैं आपके सामने। जनवरी से लेकर जून ट्वेंटी ट्वेंटी टू की जितनी भी Central Government Schemes यानी केंद्रीय योजनाएं रही हैं उनको कवर करेंगे। आपकी सहूलियत के लिए मिनिस्ट्री के हिसाब से इन schemes को अरेंज कर दिया गया है, because एक बहुत कॉमन तरह का क्वेश्चन देखने को मिलता है कि एक्स वाई जी जो भी स्कीम है कौन सी मिनिस्ट्री से रिलेटेड है, ठीक है, तो वो आसानी हो जाएगी आपकी। और दूसरी चीज़ के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं उस स्कीम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कौन से हैं, then कब लॉन्च की गई है, इस बार आ, उसमें क्या न्यू फीचर्स डाले गए हैं अगर ऐसा कुछ है, या कौन से नंबर की आ, कितने नंबर ऑफ ईयर्स पूरे हो चुके हैं, या आउटले या बजट कितना था, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सबको पढ़ेंगे, लेकिन बहुत सरल यानी ईजी लैंग्वेज में पढ़ने की कोशिश करेंगे ताकि कुछ भी टेक्निकल सा ना लगे। जितना समझ पाओगे उतना ही तो आंसर कर पाओगे। सो मेरी कोशिश रहेगी चीज़ों को समझा सकें। आज का क्लास निमोनिक बेस नहीं होगा, आज का क्लास अंडरस्टैंडिंग बेस होने वाला है, ठीक है। और Central Government Schemes जब कवर हो जाएंगी तो फिर हम इंपॉर्टेंट स्टेट government schemes भी लेकर के आएंगे, because both are really important for all sort of examinations. On this note चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो शुरुआत करेंगे हम Ministry of Agriculture and Farmers Welfare से। पहले पेट पूजा बाद में काम दूजा, तो कृषि ही नहीं होगी तो क्या करेंगे हम, है ना। सो uh, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय से शुरुआत करेंगे। हर मिनिस्ट्री की स्लाइड पे आपको जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं उस मिनिस्ट्री को जो हैंडल कर रहे हैं यूनियन मिनिस्टर, उनके भी नाम आपको यहीं दिख जाएगा, तो एक क्विक रिकॉल हो जाएगा। जिन बच्चों ने पुराने वीडियो नहीं देखे होंगे मैं उनको बता दूं, हाल ही में मैंने आपको सारे अपडेटेड कैबिनेट मिनिस्टर्स याद करवाए थे। अगर आपको खुद को भी याद नहीं है और आपने वीडियो भी नहीं देखा तो प्लीज़ देख लीजिएगा, क्योंकि कैबिनेट मिनिस्टर्स पता होना ज़रूरी है, राइट। तो जिन्होंने देखा होगा उनका यहाँ पे रिवीजन हो जाएगा। नरेंद्र सिंह तोमर जी एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं हमारे, और साथ में एडिशनल रेफरेंस के लिए स्टेट मिनिस्टर्स भी डाल दी, एक बार नज़र मार लीजिएगा। चलिए, तो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री में सबसे पहली स्कीम पे आते हैं पीएम किसान। पीएम किसान, अब पता होना चाहिए पीएम किसान का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, कौन सी मिनिस्ट्री है वो तो पता चल गई, हम पढ़ रहे हैं अभी एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री। सो पीएम किसान का फुल फॉर्म है किसान सम्मान निधि। किसान सम्मान निधि, निधि राशि होती है, पैसा होता है, राइट। सो, हर साल छः हज़ार रुपये किसानों के खाते में डायरेक्टली पहुंचा दिए जाते हैं, two thousand two thousand two thousand की थ्री इंस्टॉलमेंट में। स्कीम मोटी मोटी यही है, समझ में आ गई। टू थाउजेंड नाइनटीन से इसको पूरा लॉन्च किया गया था, और लेकिन स्टेट लेवल पे अगर हम बात करें, वैसे सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम है, लेकिन एक ऐसा स्टेट है जो सेंट्रल स्कीम आने से पहले ही ये इस तरह का एक बेनिफिट अपने फार्मर्स को देने लग गया था, that was Telangana. इस नाम से नहीं था, र्यूथु बंधु स्कीम के नाम से था, अभी मैं समझाऊंगी, लेकिन मोटी बात समझ में आ गई। पीएम किसान स्कीम क्या है? किसानों के खाते में डायरेक्टली राशि पहुंचाई जाती है, कितनी? सिक्स थाउजेंड रुपीज़, तीन इंस्टॉलमेंट में। कब से है ये? वैसे तो इफेक्ट में है दो हज़ार अठारह यानी दो हज़ार अठारह से, लेकिन ऑफिशियल लॉन्च इसका हुआ दो हज़ार उन्नीस फरवरी में। यहाँ तक की बात समझ में आ गई। चलिए अब जो मैं आपको बता रही थी र्यूथु बंधु स्कीम दो हज़ार अठारह में, तो आप कह सकते हो कि सबसे पहले किसानों के लिए इस तरह की कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस वाली जो स्कीम है वो तेलंगाना ने शुरू किया था दो हज़ार अठारह में। दो हज़ार उन्नीस में मोदी जी ने फिर उत्तर प्रदेश से शुरू किया और टू थाउजेंड रुपीज़ का इंस्टॉलमेंट, इसको फिर पैन इंडिया एक तरह से कर दिया गया था, ठीक है। So two thousand each one crore farmers के खातों में डाले गए थे। कब? दो हज़ार उन्नीस में। तो ऑफिशियल लॉन्च जो हम बोलते हैं ऑफिशियल, वो दो हज़ार उन्नीस में है। मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक, या अब ये न्यूज़ में रही ये स्कीम, क्यों? क्योंकि मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू में इलेवेंथ इंस्टॉलमेंट गया था टोटल इक्कीस हज़ार करोड़ का दस करोड़ फार्मर्स के खाते में ऑन एन एवरेज, राइट। तो कौन सी स्कीम पढ़नी है कौन सी नहीं पढ़नी बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारी स्कीम सरकार की चलती रहती हैं, इतने सालों से चल रही हैं, तो क्या सारी सारी पढ़ने बैठोगे? कोई अगर फ्लैगशिप स्कीम है यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उस मिनिस्ट्री को रिप्रेजेंट करती है, भाई इस मिनिस्ट्री की सबसे इंपॉर्टेंट स्कीम है, वो पता होनी चाहिए। न्यूज़ में जो भी स्कीम बनी रहती हैं, भले से वो सात साल पुरानी हो, आठ साल, दस साल पुरानी हो, लेकिन अगर न्यूज़ में वापस से आई है किसी भी रीज़न से, तो वो आपको पढ़नी ज़रूरी है। जो नई स्कीम लॉन्च हो रही है वो तो पढ़नी ही पढ़नी है, राइट। तो थोड़ा सा फिल्टर करना सीखो कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। सिर्फ कोल्हू के बैल की तरह मेहनत नहीं करनी है, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क भी करेंगे। चलिए, तो अब हम अगर बात करें पीएम किसान स्कीम की, तो कौन से टॉप फाइव परफॉर्मिंग स्टेट्स हैं जिन्होंने मैक्सिमम किसानों को जोड़ लिया है स्कीम से और बहुत ज़्यादा बेनिफिट अभी तक पहुंचा दिया, तो Karnataka is on top, Maharashtra, U P, Arunachal Pradesh and Himachal Pradesh follows. ठीक है जी, समझ में आ गई। नेक्स्ट हम चलते हैं अगले स्कीम पे। क्वेश्चन फॉर्म में भी हो सकता है, किसी भी फॉर्म में हो सकता है। Centre has notified a new campaign titled Meri policy Mere Haath. तो सेंटर ने एक नई कैंपेन शुरू की, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ, ठीक है। This campaign has been launched under which scheme? तो अब सवाल ऐसे भी बन सकता है, है ना। तो आपको सारी वैरायटी देखने को मिल रही है। अच्छा, अगर आप चैनल से बहुत लंबे समय से जुड़े हुए हो, बहुत लंबे इन the sense छः आठ महीने से जुड़े हुए हो, तो ऐसा नहीं होगा कि schemes कभी आपने नहीं पढ़ी होंगी। डेली सी ए में नहीं तो वीकली में, नहीं तो महीने में कहीं, मंथली सी ए में कहीं ना कहीं आपने टच अपॉन की होंगी। पर यहाँ ये बेनिफिट है, ऑफकोर्स आप एक साथ पढ़ लोगे, मिनिस्ट्री वाइज सेग्रीगेटेड है, तो अच्छे से तैयार कर पाओगे। सो, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ कौन सी स्कीम के तहत आता है? तो सबसे पहली चीज़ ये एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर में है। कौन सी स्कीम है? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना।
क्रॉप इंश्योरेंस, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। फसल बीमा यानी क्रॉप का इंश्योरेंस होगा, और उसी के तहत एक कैंपेन स्टार्ट किया गया मेरी पॉलिसी मेरे हाथ, कि ये जो पॉलिसी है, ये जो योजना है बीमा योजना, इसकी सारी डिटेल किसानों तक पहुंच सके कि क्या है फसल बीमा योजना, कैसे अप्लाई करते हैं, कैसे बेनिफिट लेते हैं, आपके खुद के आप उससे रजिस्टर्ड हो नहीं हो, ये सारी इन्फॉर्मेशन उस पॉलिसी की घर घर तक किसान के पहुंच जाए, उसके लिए कैंपेन शुरू की गई थी। मोटे मोटे तौर पे समझ में आ गया। अब पॉइंट्स देख लेते हैं। Campaign door step distribution drive है to deliver crop insurance policies to farmers. जैसे हम इंश्योरेंस पॉलिसीज करवाते हैं, वो व्हीकल की हो, लाइफ इंश्योरेंस हो, मेडिकल इंश्योरेंस हो, तो पॉलिसी डॉक्यूमेंट आता है ना हमारे पास। तो ये जो कैंपेन था मेरी पॉलिसी मेरे हाथ, ये भी एक कैंपेन था कि घर घर जाके पॉलिसीज दे सकें। कौन सी पॉलिसी? फसल बीमा योजना यानी क्रॉप इंश्योरेंस पॉलिसीज। तो सारे फार्मर्स को पता हो कि उनकी पॉलिसीज़ हैं या नहीं हैं, उसमें लैंड रिकॉर्ड क्या मेंटेन्ड है, क्लेम कभी करना हो, ग्रीवेंस रिड्रेसल कैसे होगा, क्लेम कैसे किया जाएगा, ये सारी जानकारी उन तक पहुंच सके। नाउ अब क्योंकि हमने बात की है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की, अब ये स्कीम क्या है ये पता होना चाहिए, राइट। तो आ जाओ, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना छः साल पहले इंप्लीमेंट हुई थी, यानी छः साल इसके इंप्लीमेंटेशन के पूरे हो चुके हैं, और दो हज़ार सोलह में इसको अठारह फरवरी को लॉन्च किया था। कहाँ से? सीहोर, मध्य प्रदेश से। सो, दो हज़ार सोलह में एम पी से लॉन्च की गई थी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। ठीक है जी, ओके। तो ये हो गया एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री से रिलेटेड बातें। अब चलते हैं दूसरी मिनिस्ट्री पे, कौन सी है? सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय यानी M S M E, micro small medium enterprises ministry. कौन है मिनिस्टर, कैबिनेट मिनिस्टर? तातू, तातू याद है, नारायण तातू राणे, राइट। पहली खबर देखिएगा, Prime Minister's employment generation programme extended till financial year twenty twenty six, यानी कि प्राइम मिनिस्टर का एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम था, उसकी अवधि बढ़ा करके छब्बीस तक के लिए उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। अब जैसे ये खबर आती है एग्जामिनर बोलता है अरे वाह, कुछ पूछने को मिलेगा। क्या पूछने को मिलेगा? कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम कब शुरू हुआ, क्या है ये, और अगर अवधि बढ़ाई है तो आउटले कितना रखा गया। आउटले क्या होता है? जब कभी भी किसी प्रोग्राम या स्कीम को आगे बढ़ा दिया जाता है कि चलो अब इसको चार साल और चलाया जाएगा, पाँच साल और चलाया जाएगा, तो कुछ ना कुछ बजट लगेगा, है ना, पैसा खर्च होगा उस पर, उसको आउटले कहा जाता है। तो ये जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम है जो कि पच्चीस छब्बीस तक के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है, उसका आउटले है thirteen thousand five five four point four two crores. इतना पैसा इस पर खर्च किया जाएगा सरकार के द्वारा। ठीक है, क्या एम है भाई इस प्रोग्राम का? एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, नाम से समझ में आ रहा है, रोजगार अपॉर्चुनिटीज बढ़ानी है, है ना, सस्टेनेबल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करनी है चालीस लाख लोगों के लिए अगले पाँच साल में। ओके, और ये कैसे होगा? इंडिविजुअल नौकरियां दे करके तो होगा नहीं, तो जो माइक्रो एंटरप्राइजेस, अब देखो कौन सी मिनिस्ट्री से जुड़ी हुई है ये, एम एस एम ई से जुड़ी हुई है, तो कहीं ना कहीं Micro enterprises, medium size enterprises शुरू करने की बात हो रही होगी, तो माइक्रो एंटरप्राइजेस शुरू करने के लिए लोन, सब्सिडीज, क्रेडिट्स दिए जाएंगे ताकि छोटे छोटे बिजनेसेस खड़े हों और लोगों को रोजगार मिल सके। ठीक है, कौन से सेक्टर में ये माइक्रो एंटरप्राइजेस सेटअप करने के लिए ये सारी फैसिलिटीज़ दी जाएंगी? नॉन फार्म सेक्टर्स, यानी खेती बाड़ी छोड़ दीजिए, फार्मिंग वाला एरिया छोड़ दीजिए, उसके अलावा आप कुछ भी अगर माइक्रो सेटअप करना चाहते हो एंटरप्राइजेस तो आपको सपोर्ट किया जाएगा। और इसके लिए जो प्रोजेक्ट कॉस्ट होती है उसको बढ़ा दिया गया है। पहले जैसे पच्चीस लाख मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को दिए जाते थे, तो अब उनको मैक्सिमम पचास लाख रुपए तक की सपोर्ट यानी लोन्स वगैरह प्रोवाइड किए जाएंगे। और जो सर्विस सेक्टर है उसमें अगर आप कोई माइक्रो एंटरप्राइज स्टार्ट कर रहे हो तो पहले दस लाख रुपए दिए जाते थे, अब बीस लाख तक का आपका लोन सैंक्शन हो सकता है। ठीक है, तो बेसिकली आपको सपोर्ट दिया जा रहा है कि आप माइक्रो एंटरप्राइजेस खड़े करो, उसकी वजह से एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, पूरी इकोनॉमी आगे बढ़ेगी। और ये जो प्रोग्राम है दो हज़ार आठ में स्टार्ट किया गया था, एम एस एम ई मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ध्यान रखेंगे, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओगे तो वैसे ही समझ में आ जाएगी। ठीक है, चलिए, तो एम एस एम ई की एक स्कीम हमने देख ली। अब चलते हैं तीसरी मिनिस्ट्री की ओर। कौन सी है? दूरसंचार विभाग। दूरसंचार विभाग यानी department of telecommunications. Telecommunication, Ashwini Vaishnaw, honourable minister Ashwini Vaishnaw and minister of state भी आप देख सकते हैं। अब अगर आपने याद कर रखा होगा ना कैबिनेट मिनिस्टर्स, तो थोड़ा बहुत भी टेक्निक तक पहुंच पा रहे होगे। अगर रिवीजन नहीं भी किया हो तो भी देखिएगा एसोसिएशन दिमाग में वापस आएंगे, है ना। So that is the beauty of technique. Anyways, हर जगह टेक्निक की जरूरत नहीं, जैसे आज हम जो पढ़ रहे हैं उसमें समझने का थोड़े बहुत पॉइंट्स ध्यान करने के, बाकी समझने का है, समझ लोगे, थोड़े बहुत लॉजिकल एसोसिएशन बिठा लोगे, याद हो जाएगा। तो वियर्ड टेक्निक की ज़रूरत आज नहीं है, है ना। तो जहाँ जिस तरह की ज़रूरत है उसी तरह से पढ़ाई की जानी चाहिए, that is smart work. So अब हम दूरसंचार यानी टेलीकम्युनिकेशन मिनिस्ट्री के अंदर देखते हैं। सबसे पहले government launches e learning portal Dak Karmayogi for Dak Sevaks and employees. डाक पोस्टल डिपार्टमेंट, टेलीकम्युनिकेशन फोन ही थोड़ी ना है, आप किसी भी तरह से जो कम्युनिकेशन कर रहे हो उसमें पोस्टल सर्विसेज भी आ जाएंगी, तो पोस्टल सर्विसेज टेलीकम्युनिकेशन मिनिस्ट्री के अंडर में है, ठीक है, ध्यान रहेगा अब आपको। तो गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है डाक कर्मयोगी एक पोर्टल, जो कि डाक डाक में जितने भी लोग काम कर रहे हैं पोस्टल सर्विसेज में और एम्प्लॉयज़, उनके लिए है। क्या करेगा ये आप देख लीजिए। मिशन कर्मयोगी विजन के तहत इसको लॉन्च किया गया है। ये एक ई लर्निंग पोर्टल है, नाम से समझ में आ रहा है ई लर्निंग, यानी कि कुछ ना कुछ ट्रेनिंग दी जाएगी, कुछ ना कुछ सिखाया जाएगा, right. To develop competencies of about four lakh Gramin Dak Sevak and department of employees. तो ग्रामीण इलाकों में जो डाक सेवक होते हैं उनकी स्किलिंग के लिए, उनकी ट्रेनिंग के लिए इसको इस्तेमाल किया जाएगा और चार लाख ग्रामीण डाक सेवक को रेडी किया जाएगा और जिन जिन्हें ट्रेनिंग ले ली उनको सर्टिफिकेट्स वगैरह प्रोवाइड किए जाएंगे। ठीक है, communication minister Ashwini Vaishnaw and minister of state हैं देवू सिंह चौहान, इन्होंने डाक कर्मयोगी लॉन्च किया।
नेक्स्ट हम आते हैं Ministry of New and Renewable Energy. ठीक है, Ministry of New and Renewable Energy and Ministry of Power दोनों के यूनियन मिनिस्टर कौन है? बड़े राजकुमार हो, राजकुमार सिंह। पहली योजना देखते हैं, पीएम कुसुम योजना। कुसुम का मतलब फूल होता है, है ना, जहां तक मुझे पता है कुसुम का मतलब फूल होता है, तो कंफ्यूज मत कीजिएगा कि कृषि मंत्रालय यानी एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री से रिलेटेड है। No, it is related to new and renewable energy. क्यों? क्योंकि ये रिलेट फार्मर्स से तो करती है, लेकिन साथ ही साथ फार्मर्स को सोलर एनर्जी इंस्टॉलमेंट्स करने में सब्सिडीज़ वगैरह प्रोवाइड करना, ताकि वो सेल्फ सफिशेंट हो सके इन टर्म्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, बहुत ज़्यादा उनको बार बार बिजली के चक्कर में रुकना ना पड़े। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं दोनों को मिलाती है, एग्रीकल्चर और न्यू फॉर्म्स ऑफ एनर्जी को, लेकिन ये कौन सी मिनिस्ट्री की है? New and renewable energy. So Kusum का फुल फॉर्म क्या है भाई? कुसुम का फुल फॉर्म है किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाभियान। प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाभियान योजना दो हज़ार उन्नीस मार्च के अंदर इसको लॉन्च किया गया था। इसके ट्विन एम्स हैं। पहला एम है कि एनर्जी सिक्योरिटी जो है वो फार्मर्स को मिल सके, राइट, क्योंकि खेती में बहुत सारी जगह एनर्जी का काम होता है, ट्यूबवेल वगैरह से पानी निकालना है, पंप्स एंड ऑल से, राइट। दूसरा जो इसका मेन कमिटमेंट है कि जो installed capacity of electric power, non fossil fuel से जो इलेक्ट्रिक पावर हम बना रहे हैं, forty percent by twenty thirty उसका शेयर इतना इंक्रीज हो जाए, right. So to increase the share of installed capacity for electric power from non fossil fuels, तो उसका जो शेयर है दो हज़ार तीस तक चालीस परसेंट एनर्जी हम नॉन फॉसिल फ्यूल्स से बना रहे हों, यानी रिन्यूएबल फॉर्म ऑफ एनर्जी से बना रहे हो। ठीक है, तो स्कीम का एम है सोलर और दूसरी रिन्यूएबल कैपेसिटीज़ को ऐड करना twenty five thousand seven fifty megawatt दो हज़ार बाईस तक, बाईस के एंड तक। ठीक है, और टोटल फाइनेंशियल सपोर्ट इसके लिए thirty four thousand four twenty two crore है, यानी आउटले इतना है। तो अब इसमें लाइक I told you दो बेनिफिट है, फार्मर्स का भी बेनिफिट है और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी के हमारे टारगेट्स मीट करने का भी है। तो फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाता है फार्मर्स को सिक्सटी परसेंट सब्सिडीज़ कि आप जो सोलर uh, प्लांट्स वगैरह हैं अपने छोटे इंडिविजुअल लेवल पे ग्रिड्स वगैरह हैं वो लगाइए, tubewells and pump sets जिनसे आपके चल सकें इंडिविजुअल लेवल पे। Got it? Okay, सो ये इंपॉर्टेंट एक स्कीम uh, थी of new and renewable energy ministry. अब हम आते हैं अगली मिनिस्ट्री की तरफ, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय यानी Ministry of Health and Family Welfare. कौन है मिनिस्टर? तनसुख मनसुख मनसुख मंडाविया साहब। ठीक है, ऑल राइट।
What is the name of the campaign launched to ensure complete COVID nineteen vaccination in June twenty twenty-two? अब देखो एग्जाम में कई बार ऐसे पूछा जाता है कि हाल ही में, या फिर डेट दे दी जाती है, मंथ दे दिया जाता है कि इस टाइम लॉन्च की गई इस कैंपेन या इस स्कीम के बारे में कुछ भी पूछा जा सकता है। तो you have to be very clear, सवाल इस फॉर्म में भी बन सकता है, right. So what is the name of the campaign? आपसे उस कैंपेन का नाम यानी अभियान का नाम पूछा जा रहा है जिसको जून ट्वेंटी ट्वेंटी टू में लॉन्च किया गया था, कोविड नाइन्टीन का कंप्लीट वैक्सीनेशन हो सके। इसका नाम था हर घर दस्तक campaign two point zero. Okay, हर घर दस्तक, knock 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 knock, Covid vaccination हो गया, नहीं हुआ तो लाइए लगा देते हैं, okay, like that. So special focus इस वाले कैंपेन में किन लोगों पे रहा? Twelve to fourteen age group वाले लोगों पे, एंड ऑल्सो जो कि साठ साल से ऊपर के लोग थे, ठीक है। और ये हर घर दस्तक कैंपेन टू पॉइंट ज़ीरो यानी इससे पहले एक और कैंपेन हुआ होगा, बिल्कुल वो जून, ये वाला जो कैंपेन था ये तो जून जुलाई में हुआ, इससे पहले जो था फर्स्ट हर घर दस्तक कैंपेन वो नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हुआ था। ये वाला जून जुलाई के अंदर कंडक्ट किया गया, दो महीने के लिए था, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए। तो ये मत सोचिएगा जून जुलाई में दो महीने का कैंपेन था तो अब तो क्या पूछेंगे, नहीं, टाइम दे करके पूछा जा सकता है कि दो महीने जो चल रहा था वो कैंपेन का नाम, ठीक है जी। चलिए, Samriddh is an initiative of government of India to improve health infrastructure, number one, कि भाई समृद्ध स्वास्थ्य के बुनियादी ढांचे में सुधार के लिए भारत सरकार की एक पहल है। The initiative is supported by, इस पहल को समर्थन कौन कौन देता है? अब एक इंटरनेशनल बॉडी है जिसने इसको समर्थन दिया, इस समृद्ध इनिशिएटिव को, and that is U S aid. U S aid, so unite U S Agency for International Development, U S aid, along with NITI Aayog, Atal Innovation Mission और कुछ और पार्टनर्स हैं जो मिलके समृद्ध इनिशिएटिव को चलाते हैं। Now what is this Samriddh initiative, ये समझते हैं। Sustainable access to markets and resources for innovative delivery of health care. समझिएगा, समृद्ध का फुल फॉर्म तो आपको थोड़ा बहुत पकड़ना पड़ेगा। इसका ये मतलब है कि जो हेल्थ केयर में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना होता है, हॉस्पिटल्स हो गए, उनको अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग करनी है, उनको नई नई टेक्निक सीखनी है, है ना, ट्रेनिंग्स लेनी है, इक्विपमेंट्स भी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर भी चाहिए, तो इन सब के लिए फंडिंग चाहिए। तो ये फंडिंग कौन करेंगे? ये पूरा सिस्टम डेवलप करना, ऐसी कम्युनिटी बिल्ड करना, इस फंडिंग को एनकरेज करना। तो ये जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन के नाम आप देख रहे हो ना, ये सब मिलके कोशिश करते हैं कि फंडिंग को इनवाइट किया जाए, ये फंडिंग फिर हेल्थ केयर सेक्टर में डिस्ट्रीब्यूट की जाए ताकि वो अपनी डेवलपमेंट कर सके, इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज भी, कैपेसिटी बिल्डिंग वाइज भी। Got it? ठीक है, तो देख लीजिए अब वापस से। सो, समृद्ध जो इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, वो है हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए, हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर समृद्ध हो।
ठीक है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण है ना, हमारा परिवार भी समृद्ध हम चाहते हैं, हमारा स्वास्थ्य भी समृद्ध चाहते हैं, तो ये मिनिस्ट्री से एसोसिएट आप ऐसे कर सकते हो। और U S aid, Atal innovation mission, NITI Aayog, इन सब ने मिलकर के समृद्ध चला रखा है। थोड़ा और देख लीजिए इसके बारे में। Samriddh combines the commercial capital with public and philanthropic funds. ठीक है, तो आ, आम लोगों से या जो डोनेशंस करते हैं या फिर जो कॉर्पोरेट हाउसेज हैं जिनकी सोशल कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत वो लोग डोनेशंस वगैरह करते हैं, उन सबसे पैसा लेना और फिर हेल्प करना। Greater resources towards market based health solutions, जो मार्केट की नीड है, यानी कि अभी जिस चीज़ की नीड है, जैसे जब ऑक्सीजन की कमी थी तो ऑक्सीजन सिलेंडर्स और ऑक्सीजन के प्लांट्स वगैरह लगाना, राइट, तो उसके लिए फंडिंग हो गई। एग्जाम्पल दे रही हूँ। अफोर्डेबल और quality health care services develop करना, इसके लिए फंडिंग वगैरह जुटाते हैं। दूसरी चीज़, technical assistance and capacity building component. सिर्फ ढांचा खड़ा कर दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर दिया, लेकिन लोगों में तो कोई सुधार आया ही नहीं, उनके अंदर कोई एक्सपैक्ट एक्स फैक्टर नहीं बोलेंगे, उनके अंदर कोई अपग्रेडिंग नहीं हुई, अपस्किलिंग नहीं हुई, तो भी काम नहीं चलेगा। तो टेक्निकल असिस्टेंस भी प्रोवाइड करना, जो भी इंफ्रा है उसके हिसाब से लोग भी आपके डेवलप हों, आपके सिस्टम्स भी डेवलप हों, उन सब की भी ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है। ठीक है जी, लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी और एक्सपेंशन के लिए। So basically thirty five to forty health care innovators तीन साल में ढूंढे जाएंगे जिनके ऊपर ये फंडिंग लगाई जाएगी, और हंड्रेड मिलियन डॉलर से भी ज़्यादा की फंडिंग इकट्ठी करना, और अभी काफ़ी क्रॉस हो गया है, ढाई सौ मिलियन डॉलर के आसपास I think जुट गई है। एंड then जो कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ केयर सर्विसेज हैं उनको उन तक ये पहुंचाना, उनको डेवलप करना, ताकि जो आम जनता है जो सर्विसेज लेने वाली है उनके ऊपर बर्डन कम आए, right. When the hospitals will have good funding तो आम जनता से थोड़ा कम वसूलेंगे। So this is how the Samriddh initiative is working. So of course public sector से जुड़ी हुई चीज़ है, तो कोशिश यही रहेगी कि कम से कम खर्चों में बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं जनता तक पहुंच सकें, और उसके लिए समृद्ध इनिशिएटिव चल रहा है। I hope I am able to explain things to you in a easy manner. अगला चलते हैं। The Health Ministry has launched which edition of Intensified Mission Indradhanush in February twenty twenty-two? अब ये मिशन इंद्रधनुष ना बहुत बार न्यूज़ में हम सुन लेते हैं, पिछले साल भी हमने देखा था, फिर आ गया फरवरी में। क्या है ये मिशन इंद्रधनुष? टीकाकरण का मिशन है भाई, जो वैक्सीनेशन होता है ना, मिशन इंद्रधनुष is that. अब इसके अलग अलग एडिशंस आते रहते हैं। सो, अब जो लेटेस्ट है that is Indradhanush four point zero, समझ गए? ठीक है, अब समझिएगा। तो हेल्थ मिनिस्ट्री ने इंटेंसिफाइड और बढ़ा चढ़ा करके इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू में लॉन्च किया। वो कौन सा एडिशन था? फोर्थ एडिशन था, याद रखेंगे, लेटेस्ट एडिशन is fourth. तो फरवरी सात को वर्चुअली इसको लॉन्च किया गया, मनसुख मंडाविया जी ने किया। तीन राउंड में चार सौ सोलह डिस्ट्रिक्ट्स में तैंतीस स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को मिला करके इसको लॉन्च किया गया। ठीक है, अब देख लेते हैं मिशन इंद्रधनुष।
फुल इम्यूनाइजेशन यानी कि कंप्लीट टीकाकरण हो जाए, जो भी बीमारियां बच बचाई जा सकते हैं, हम खुद को बचा सकते हैं, उनसे तो बचा ही लें, राइट। हम खुद को यानी बड़ों के लिए नहीं, दो साल तक के बच्चे और जो माताएं होती हैं उनके लिए जो टीकाकरण होता है, जो डिस्पेंसरीज वगैरह में अगर आप जानते हो जाते हैं, फ्री का टीकाकरण होता है, all that is under Mission Indradhanush. So to ensure full immunization, जितनी भी अवेलेबल वैक्सीन्स हैं अंडर यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, तो mission Indradhanush universal immunization programme से जुड़ा हुआ है, उसके तहत यहाँ पे टीकाकरण किया जाता है दो साल तक के बच्चे और प्रेग्नेंट फीमेल विमेन। हाँ, डिलीवरी के बाद तो कोई टीका लगता नहीं है, पहले का ही होता है। सो लॉन्च ईयर दो हज़ार चौदह में इसको लॉन्च किया गया था और जितनी भी वैक्सीन हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल की जाती हैं यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के तहत। दो सौ एक हाई फोकस डिस्ट्रिक्ट्स को जब आ, ये लॉन्च किया गया था अट्ठाईस स्टेट्स में आइडेंटिफाई करके, और पार्शियल इम्यूनाइजेशन जहाँ पे हो रहा है या अनइम्यूनाइज्ड हैं बच्चे वहाँ पे इसको शुरू किया गया था ताकि कंप्लीट इम्यूनाइजेशन हो सके। और इसको technical support W H O, UNICEF, Rotary International, इन सारी संस्थाओं से मिलता है। अब बात आई है यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम की, वो भी समझ लेते हैं। सो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम से पहले भी एक प्रोग्राम इंडिया में लॉन्च हुआ, उसका नाम था इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, उसका नाम था एक्सपैंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन। क्या नाम था? Expanded programme of immunisation. ये लॉन्च किया गया था नाइनटीन सेवेंटी एट में, ठीक है। इसी को इसी को फिर मॉडिफाइड करके यू I P कर दिया गया नाइनटीन एटी फाइव में। तो अगर पूछ लिया जाए, वैसे आप तैयारी रखिए, अगर पूछ लिया जाए यू I P कब लॉन्च हुआ तो आपका आंसर होगा nineteen eighty five, my birth year. हम पैदा हुआ और बोले चलो अब बीमारियों का पहले से टीकाकरण करना शुरू कर दो क्योंकि बहुत बड़ी बीमारी आ गई है, right. So U I P nineteen eighty five में लॉन्च किया गया था। इसका पर्पस क्या था? फ्री ऑफ कॉस्ट वैक्सीन सारे बच्चों को मिल सके। बारह ऐसी डिजीजेस थी जिनको वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीजेस कहा जाता है, वीपीडीज, उनके अगेंस्ट तो वैक्सीनेशन होना ही होना है। और रैपिड इम्यूनाइजेशन कवरेज हो सके, जल्दी वैक्सीन्स लग सके और हम सेल्फ सफिशेंट हो सकें इन वैक्सीन्स को बनाने और लगाने में। ओके, चलिए जी, तो ये हुआ। बढ़ते हैं अगले point पे। The insurance scheme for healthcare workers fighting COVID nineteen has been extended for one eighty days from April nineteen twenty twenty-two. यानी कि जो इंश्योरेंस स्कीम थी हेल्थ केयर वर्कर्स की, जो कोविड नाइन्टीन से लड़ रहे थे, पेशेंट्स वगैरह को देख रहे थे, उनके लिए इंश्योरेंस स्कीम थी कि अगर आपको कुछ हो जाता है तो मुआवजा दिया जाएगा पचास लाख तक का। तो उस स्कीम को वैसे ख़त्म हो जानी थी अप्रैल नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी टू से, लेकिन आगे एक्सटेंड कर दिया वन एटी डेज, यानी कि छः महीनों के लिए और आगे बढ़ा दिया गया।
तो scheme was launched under which central sector scheme? ये जो हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है ना हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए, ये कौन सी सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम के अंडर में लॉन्च की गई थी, ये आपसे पूछा जा रहा है। ओके, तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के अंडर में insurance scheme for health care workers fighting COVID nineteen को लॉन्च किया गया था और अब उसको फर्दर एक सौ अस्सी डेज के लिए आगे बढ़ा दिया गया है, राइट। तो ये जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज है इसकी पहले हम बात कर लेते हैं। ये थर्टीएथ मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी को लॉन्च किया गया था ताकि एक्सीडेंटल कवर पचास लाख रुपए तक का दिया जा सके फ्रंटलाइन हेल्थ वर्कर्स वगैरह को, जिन जो अगर अपनी जान गंवा देते हैं या कम्प्लीटली परमानेंटली डिसेबल हो जाते हैं because of their work जो वो कर रहे हैं। तो सारे health centres, wellness centres, hospital of central state government में ये स्कीम लागू होती है। ठीक है जी, तो ये हो गया हमारा health and family welfare ministry से रिलेटेड सारी स्कीम। अब हम आ जाते हैं ministry of housing and urban affairs. कौन है मिनिस्टर? हरदीप सिंह पुरी, हरदीप सिंह पुरी जी। और कौन सी मिनिस्ट्री देखते हैं हरदीप सिंह पुरी जी? लिख के बताएंगे? चलिए लिखो, बताओ, याद करवा रखा है। ये अपने घर में कोई पूड़ियाँ तलते हैं, किस चीज़ में तलते थे, if you remember the technique. तो हरदीप सिंह पुरी जी के पास एक तो हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स है, दूसरी कौन सी मिनिस्ट्री है? Write down. So Ministry of Housing and Urban Affairs launches Nipun project. Nipun project for promotion of skill training of Nirman workers. Nirman workers यानी कंस्ट्रक्शन में जो वर्कर्स होते हैं उनकी स्किल ट्रेनिंग, यानी उनको और अपग्रेड करने के लिए उनकी स्किल को, ताकि उनको बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकें, वो ओवरसीज़ जाके भी काम कर सकें, उसके लिए निपुण प्रोजेक्ट लॉन्च किया है किसने? Ministry of Urban and Housing Housing and Urban Affairs ने। निपुण का फुल फॉर्म देख लेते हैं, National Initiative for Promotion Upskilling of Nirman Workers, promoting promoting upskilling of Nirman workers. निर्माण यानी निर्माण का काम, यानी कंस्ट्रक्शन। सो, ये जो निपुण प्रोजेक्ट है ये अपस्किलिंग के लिए है ताकि स्किल अपग्रेड की जा सके। It has been launched in partnership with N S D C, National Skill Development Corporation. So N S D C जो है उसके पार्टनरशिप के अंदर, under its flagship scheme Day N U L M. अब ये डे N U L M किसकी फ्लैगशिप स्कीम है? Ministry of Housing and Urban Affairs की, right. So Ministry of Housing and Urban Affairs की एक मेन स्कीम चलती है Day N U L M, that is Deen Dayal Anto Antyodaya Yojana, National Urban Livelihood Mission, right. और इसी uh, के अंडर में निपुण प्रोजेक्ट को भी लॉन्च किया गया है। ठीक है, यहाँ तक की बात समझ में आ गई? ठीक है।
अब निपुण प्रोजेक्ट का एम है to train one lakh construction workers, skilling वगैरह करके, डन। अब देख लेते हैं हम day N U L M के बारे में, क्योंकि चलो निपुण के बारे में समझ में आ गया, एक लाख वर्कर्स को स्किल अपग्रेड करना है, बात इतनी सी है। Day N U L M centrally sponsored scheme है, दो हज़ार चौदह पंद्रह से चल रही है। इसका एम क्या है? पॉवर्टी और वल्नरेबिलिटी जो अर्बन पुअर हाउस होल्ड्स में है उसको रिड्यूस करना। ये भी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, स्किल अपग्रेडेशन पे काम करती है। जो शहरी आबादी के अंदर जो बिल्कुल लोअर इनकम ग्रुप हो जाता है, जो कहीं ना कहीं गांव से आया होता है या कुछ, तो उनको कोई ना कोई स्किल सिखाना ताकि उनके रोज़गार के ऑप्शंस बढ़ सकें, right. Enabling them to access self employment and skill wage employment opportunities, ताकि उनकी लाइवलीहुड सस्टेनेबल हो सके। तो अब देखिएगा ये एम एस एम ई स्कीम नहीं है, right. This day N U L M, that is National Urban Livelihood Mission. Urban livelihood, आप शहरी इलाकों में रोजगार कमा सको, you know अपनी कमाई कर सको और अपना जीवन यापन कर सको, उससे जुड़ी हुई है ये हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स की, राइट। और इसी के तहत निपुण प्रोजेक्ट है। Central Government of India gave approval to the project proposal for construction of more than sixty thousand houses in five states under the Pradhan Mantri Awas Yojana Urban. यानी कि भारत की केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत पांच राज्यों में साठ हजार से अधिक घरों के निर्माण की परियोजना प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। P M A Y U यानी Pradhan Mantri Awas Yojana Urban was launched in which year? अब आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है प्रधानमंत्री अर्बन योजना के तहत, ठीक है, क्योंकि एक स्टेटमेंट आ गया कि प्रधानमंत्री अर्बन योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन एक रूरल भी है, यानी ग्रामीण इलाकों में अफोर्डेबल लिविंग प्रोवाइड करना, हाउसेस प्रोवाइड करना, और एक है प्रधानमंत्री आवास योजना, आवास मीन्स हाउसिंग, राइट, अर्बन यानी अर्बन एरियाज में हाउसिंग, अफोर्डेबल हाउसिंग, ताकि जितने भी लोग कच्ची झोपड़ियाँ, झुग्गी बस्ती इन सब में रहते हैं, जिनके पास अपना खुद का घर नहीं है और अगर वो एलिजिबल हैं तो उनको मिल सके, अफोर्डेबल रेट्स पे मिल सके। This is Pradhan Mantri Awas Yojana urban. तो इसके तहत अप्रूवल मिला है सिक्सटी थाउजेंड हाउसेस को कंस्ट्रक्ट करने का, राइट, फाइव स्टेट्स के अंदर। तो वो अब आपसे कुछ भी पूछ सकता है। तो कब शुरू हुई भाई ये? टू थाउजेंड फिफ्टीन में शुरू हुई, नंबर वन। पांच स्टेट कौन से हैं जिनमें ये सिक्सटी थाउजेंड हाउसेस कंस्ट्रक्ट होने हैं? आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, मैप दिमाग में छापते चलेंगे, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, ठीक है। At moment one one four point zero four lakhs total number of sanctioned houses हैं, यानी इनको सैंक्शन मिल चुका है, इतने घर बनाने हैं। टोटल इन्वेस्टमेंट जो इस पर लगा है वो seven point five two lakh crore का लग चुका है, जिसमें कि one point eight seven lakh crore direct assistance central government से आनी है, बाकी स्टेट का भी इन्वॉल्वमेंट रहना है। Got it. अब प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। सो, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन फ्लैगशिप मिशन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, जो कि Ministry of Housing and Urban Affairs launch कर रही है। नंबर वन, मेन काम क्या है इसका, जो चलो पहले ये देख लेते हैं कब लॉन्च हुई है। दो हज़ार पंद्रह हमने देखा, twenty fifth June two thousand fifteen. Main इसका मेन मिशन है अर्बन हाउसिंग शॉर्टेज, जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन होते हैं, लोअर इनकम ग्रुप होते हैं, मिडिल इनकम ग्रुप होते हैं, इंक्लूडिंग स्लम ड्वेलर्स, है ना, उन सबको पक्का हाउस देना, जितने भी एलिजिबल लोग हैं उनको पक्के घर हमको मिल जाए। इसमें खास बात यह है कि जो फीमेल होती है उस घर की, उसके नाम पे रजिस्ट्री होती है, जॉइंट रजिस्ट्री होती है, सिर्फ आदमी के नाम पे नहीं करवाई जाती, तो विमेन की सिक्योरिटी को भी ध्यान दिया जाता है, right. And what else is there, बस ऑल वेदर हाउसिंग मिलेगी, water, kitchen, electricity, toilet, women empowerment, urban poor जो होते हैं यानी शहरों में रह रहे हैं पर आप बहुत गरीब तबके के, उनको बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ मिलेगी, सिक्योरिटी। अच्छा, uh, जो किराए पे घर लिए जाते हैं ना, उसमें भी इसमें प्रावधान होता है that you can get subsidise rates पे, ये सारी, तो all these are the provisions, main main बातें यही हैं। नेक्स्ट हम आते हैं the India water pitch pilot scale startup challenge has been launched by which under which scheme, यानी कि किस योजना के तहत India water pitch pilot scale startup challenge शुरू किया गया है। Answer is AMRUT two point zero. AMRUT two point zero के तहत इस चैलेंज को लॉन्च किया गया है। अब क्या है Amrut two point zero, full form आना चाहिए आपको, Atal mission for rejuvenation and urban transformation. So जो शहरी इलाके होते हैं उनका ट्रांसफॉर्मेशन करना, कैसे ट्रांसफॉर्म होगा? जब पानी अच्छा होगा, सीवरेज सिस्टम्स प्रॉपर चल रहे होंगे, सफाई होगी, पार्क्स वगैरह होंगे, आने जाने की ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ प्रॉपर होंगी, लिविंग ढंग की होगी, तो उन्हीं को, इन्हीं सारी फैसिलिटीज़ को जिन शहरों में इनकॉर्पोरेट किया जाता है उनको अमृत सिटीज़ कह दिया जाता है। ऐसी कुछ सिटीज़ पिक की जाती हैं जिनके ऊपर ये सारे वर्क किए जाएंगे, है ना। तो मैं आपको साथ ही साथ अमृत भी बताती जा रही हूँ। सो, इसी अमृत टू पॉइंट ज़ीरो के तहत water India water pitch pilot scale startup challenge की शुरुआत की गई। Now challenge क्या है देखिएगा। In this challenge Ministry of Housing and Urban Affairs ने सौ स्टार्टअप्स को सिलेक्ट किया है, उनको पचास लाख सॉरी बीस लाख रुपए ईच की फंडिंग प्रोवाइड की जाएगी और मेंटोरशिप दी जाएगी, जो uh, शहरों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन कहीं ना कहीं प्रोवाइड कर रहे होंगे। Got it? और इसमें भी मेन इशू क्या रहेगा, वाटर, राइट। सो ऐसे hundred startups will be picked and twenty lakh each funding will be provided to them. अब now coming over to AMRUT mission.
क्योंकि अमृत मिशन के तहत है तो अमृत मिशन क्या है, इसको जून ट्वेंटी फिफ्टीन के अंदर लॉन्च किया गया था। बेसिक सर्विसेज जो होती हैं, वाटर, सीवरेज, अर्बन ट्रांसपोर्ट, ये सारी हाउस होल्ड को और सिटीज़ को प्रोवाइड करने के लिए अमृत मिशन है। अमृत टू पॉइंट ज़ीरो को फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में लागू किया गया, जिसमें कि मेजर जो फोकस था वाटर सिक्योर सिटीज़ बनाना, यूनिवर्सल कवरेज ऑफ वाटर सारे स्टेट टाउन्स में, और हंड्रेड परसेंट कवरेज सीवरेज और सेप्टेज मैनेजमेंट का पाँच सौ अमृत सिटीज़ में, राइट। सो जो वेस्ट वाटर मैनेजमेंट होता है, सीवरेज होता है, उसका मैनेजमेंट, वाटर का प्रॉपर मैनेजमेंट, इस बार का जो टू पॉइंट ज़ीरो का मिशन है वो वाटर और सीवरेज और सैनिटेशन पे फोकस्ड है, और इसी के चलते एक चैलेंज भी लेकर के आया गया है। Got it. Next, centre launches Swachh Survekshan twenty twenty three under S B M urban two point zero. So Swachh Survekshan जो कि दुनिया का सबसे बड़ा सफाई से रिलेटेड सर्वे होता है, राइट, right, उसको लॉन्च किया गया है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए under S B M urban two point zero. S B M urban क्या है? Swachh Bharat mission urban two point zero. Swachh Bharat mission के तहत ही स्वच्छ सर्वेक्षण किया जाता है। सो एट्थ एडिशन है ये स्वच्छ सर्वेक्षण ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का, स्वच्छ भारत मिशन टू पॉइंट ज़ीरो के तहत। इस बार की थीम क्या रही, इंपॉर्टेंट है ये चीज़, वेस्ट टू वेल्थ, वेस्ट से वेल्थ बनाना, ये स्वच्छ सर्वेक्षण की थीम रहेगी। Then survey would give priority to तीन आर को प्रायोरिटी दी जाएगी, recycle, reduce and reuse. Swachh Survekshan को ministry of health and urban affairs करवाता है और कब से शुरू किया था? दो हज़ार सोलह से इसको स्टार्ट किया था। इस बार ये एट्थ एडिशन है। और बस that is it. Basically to encourage सफाई रखो, कंपटीशन होता है आपस में। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। Which ministry has launched Svanidhi Se Samriddhi programme in additional one twenty six cities and fourteen states and union territories? यानी कि किस मंत्रालय ने चौदह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के अतिरिक्त एक सौ छब्बीस शहरों में स्वनिधि समृद्धि कार्यक्रम शुरू किया? यह हिंदी का कुछ ट्रांसलेशन का गड़बड़ है। बेसिकली स्वनिधि से समृद्धि एक प्रोग्राम है जो पहले भी चल रहा था और अब उसको एडिशनल एक सौ छब्बीस सिटीज़ में चौदह स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में और फैलाया गया है। तो आपसे पूछा जा रहा है ये जो स्वनिधि से समृद्धि प्रोग्राम है कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आता है। तो अभी तो हमें पता है because ministry of housing and urban affairs पढ़ रहे हैं, लेकिन अदरवाइज आपको याद रखना पड़ेगा। अब एक चीज़ समझिएगा, Svanidhi scheme ministry of housing and urban affairs की पहले चल रही थी, उसी स्कीम को फिर आगे खींचा गया स्वनिधि से समृद्धि, और अब उसी स्वनिधि और समृद्धि, स्वनिधि से समृद्धि को और फैलाया जा रहा है। समझ आ गई बात? तो चलिए पहले देखते हैं स्वनिधि से समृद्धि।
Social security benefit street vendors तक पहुंच सके, यानी जो रोड के किनारे अपने छोटे छोटे बिजनेस चलाते हैं, सब्जी वाला हो गया, धोबी हो गया, मोची हो गया, चाय की थड़ी वाला हो गया, इन लोगों तक सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट पहुंच सके। सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट जैसे कि लाइफ इंश्योरेंस हो गई, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस हो गई, आपकी पेंशन योजना हो गई, है ना, तो ये सब इन तक पहुंच सके ताकि इनकी लाइफ भी ढंग से चले। तो जैसे कि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, ये सब पहुंचाना, राइट। अब ये जो अभी मैंने आपको बताई स्वनिधि से समृद्धि, एडिशनल प्रोग्राम है पीएम स्वनिधि का। अब ये पीएम स्वनिधि क्या है? पीएम स्वनिधि का मतलब है prime minister street vendors Atmanirbhar Nidhi. निधि यानी पैसा, आपको आत्मनिर्भर बनाने के लिए पैसा दिया जाएगा, यानी इजी लोन्स, राइट। तो सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम है जो एक जून दो हज़ार बीस को, फर्स्ट जून ट्वेंटी ट्वेंटी को स्टार्ट की गई थी और ये दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक के लिए तो अभी चल रही है। Affordable working capital loans to street vendors. तो स्वनिधि, मेरा पैसा मुझे मिले, अपना वर्किंग कैपिटल लोन मिले, तो वो तो स्वनिधि, और स्वनिधि से समृद्धि क्या है, इनको सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट मिले। दोनों का मीनिंग समझ में आ गया। चलो moving over to ministry of finance, पैसा, ओके, वित्त मंत्रालय। Stand up India scheme completed six years. अब देखो आप में से जो खुद पढ़ रहे होगे कभी हो सकता है, not necessarily, पर ऐसा भी एक चांस हो सकता है कि सोचो कि छः साल हो चुके हैं, मतलब पुरानी स्कीम में अब छः साल बाद थोड़ी ना एग्जामिनर कोई पूछेगा, पूछ सकता है भाई। अगर न्यूज़ में आ गया है कि एक्स वाई जी स्कीम को छः साल पूरे हो गए तो एग्जामिनर बोलेगा आहा हा, चलो एक और सवाल बन सकता है, बताओ बेटा ये स्कीम कौन सी है, क्योंकि हाल ही में न्यूज़ में रही है। So whatever is in current, whatever is in current can be asked from static perspective also, right. तो stand up India scheme completed छः साल। तो अब चलो बताओ स्कीम के बारे में। स्कीम को लॉन्च किया था पीएम मोदी ने पाँच अप्रैल दो हज़ार सोलह को, यानी fifth of April two thousand sixteen को। Number one, to facilitate loans. अब देखो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है तो पैसा पैसा होगा हर जगह, पर अब आपको डिफ्रेंशिएट करना होगा कहाँ पे एम एस एम ई आएगी, कहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस आ रही है, कहाँ पे ministry of urban and housing affairs आ रही है। Okay, so you have to be very vigilant while studying all these. तो facilitate loans between ten lakh and one crore, दस लाख से लेकर के एक करोड़ तक के लोन्स देना टू शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और वुमेन बोरोअर पर बैंक ब्रांच। ये तो ऑब्जेक्टिव है कि हर बैंक की ब्रांच कोई ना कोई लोन या तो किसी शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब के एक इंसान को या किसी एक महिला को दे रहा हो, और किस अमाउंट तक का, दस लाख से लेके वन करोड़ तक का। ओके, ऑफ कोर्स ज़रूरत के हिसाब से। और किस चीज़ के लिए लोन, घर बनाने के लिए नहीं, ग्रीन फील्ड एंटरप्राइज सेटअप करने के लिए। ग्रीन फील्ड एंटरप्राइज यानी उसका पहला कोई वेंचर है, पहली बार वो कोई बिजनेस सेटअप कर रहा है, वो मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड हो, सर्विस से रिलेटेड हो, ट्रेडिंग से रिलेटेड हो, तो लोन्स प्रोवाइड करना, business loans basically, business loan provide करना किसको, प्रेफरेबली प्रेफरेबली ही नहीं, किसको देना, एस सी एस टी और वुमेन को देना।
सो, अब इसका अभी तक का जो, क्योंकि छः साल हो गए हैं तो छः साल में बहुत से लोन्स गए होंगे, तो उसका एक बार देख लीजिए। Thirty thousand one sixty crore rupees अभी तक सैंक्शन हो चुके हैं। One lakh thirty three thousand nine nine five accounts तब ओपन हो चुके हैं, मतलब इतना पैसा इतने अकाउंट में जा चुका है, ओपन नहीं हो चुके हैं, इतने अकाउंट में इतना पैसा टोटल पहुंच चुका है जब से स्कीम चालू हुई है। Got it. सो सबका साथ सबका विकास वाला जो एक एजेंडा है वो उसके तहत ये काम चल रहा है और इसको ऑलरेडी एक्सटेंड कर दिया गया है सितंबर twenty twenty not September twenty twenty five तक। P M Mudra Yojana celebrates completion of seven years. अब एक और योजना है जिसके सात साल पूरे हो गए हैं, तो देखते हैं पीएम मुद्रा योजना क्या है। मुद्रा मुद्रा भी फाइनेंस से रिलेटेड है तो मिनिस्ट्री पकड़ लोगे आप। सो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना P M M Y eight April twenty fifteen को लॉन्च की गई थी। ऑब्जेक्टिव था to grant loans of up to ten lakh, up to दस लाख रुपए तक के loans to non corporate non farm small micro enterprises, जो फार्मिंग सेक्टर से रिलेटेड भी नहीं है, कॉर्पोरेट से रिलेटेड भी नहीं है, ऐसे स्मॉल और माइक्रो एंटरप्राइजेस अगर आप सेटअप कर रहे हो तो आपको दस लाख रुपए तक का लोन प्रोवाइड किया जाए। ये है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, राइट। और इसमें भी तीन कैटेगरीज कर दी गई, शिशु, किशोर, तरुण। शिशु, किशोर, तरुण। तो शिशु यानी बिल्कुल अभी आप आपका जो बिजनेस है वो किस लेवल ऑफ डेवलपमेंट या ग्रोथ पे और आपको कितने फंडिंग की ज़रूरत पड़ रही है, उस हिसाब से तीन कैटेगरीज में आपको बांट दिया जाएगा और उतना ही लोन आपको सैंक्शन किया जाएगा। शिशु को पचास हज़ार रुपये तक का, शिशु यानी बच्चों को नहीं मिलेगा, मिलेगा बड़ों को ही, लेकिन ये कैटेगरी का नाम है। किशोर यानी अप टू फाइव लाख तक का लोन आपको मिल सकता है और तरुण यानी आपको टेन लाख रुपये तक का लोन मिल सकता है। और अभी तक का जो परफॉर्मेंस रहा सात साल का, तो अड़सठ परसेंट जितने भी लोन्स अभी तक अप्रूव हुए हैं वो वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को गए हैं <coughs> and twenty two percent of the loans जो हैं वो न्यू एंटरप्रेन्योर्स को, जो नए बडिंग लोग आ रहे हैं उनको गए हैं, राइट। Now ये जो लोन्स हैं ये Uh, किसके थ्रू प्रोवाइड किए जाते हैं? मेंबर लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस के थ्रू, जैसे कि बैंक्स हो गए, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होते हैं, माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, है ना, इनके थ्रू प्रोवाइड किए जाते हैं। और तीनों कैटेगरीज मैंने आपको बता दी, शिशु, किशोर, तरुण। P M J J B Y, P M S B Y and A P Y complete seven years of providing social security. तो ये तीन schemes का नाम आपको एक्रोनिम फॉर्म में यानी शॉर्ट फॉर्म में दे दिया गया है और ये सोशल सिक्योरिटी schemes हैं नंबर वन, और इनको सात साल पूरे हो चुके हैं। तो अब आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए सोशल सिक्योरिटी स्कीम का, इन तीनों का, और आ, इसके तहत क्या लाभ मिलते हैं, है ना। तो देख लेते हैं फटाफट। P M J J B Y प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना लाइफ इंश्योरेंस है। Okay, P M S B Y Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana accidental insurance है। A P Y is Atal pension Yojana जिसमें पेंशन मिलती है। सो, अब देखिए जो जीवन ज्योति बीमा योजना है लाइफ इंश्योरेंस दो लाख रुपए इंश्योर्ड सम होता है। सिमिलरली ये अगर आपने देखा होगा, अगर आपके सरकारी बैंक अकाउंट है तो वहाँ पे भी ये प्रोविज़न होता है, मोबाइल में भी आप एक क्लिक से और ये इंश्योरेंस ले सकते हो। दो लाख का लाइफ इंश्योरेंस, दो लाख का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस, है ना। तो ये वही है। जैसे मेरा बैंक ऑफ बड़ौदा में भी अकाउंट है तो वहाँ पे ये ऑप्शंस आते हैं, they have this target के फिल करवाना है सबसे, है ना। Then Atal pension Yojana, Atal pension Yojana eighteen to forty years के इंडिविजुअल को होती है, जिसमें एक छोटा छोटा आप हर महीने कुछ अमाउंट दीजिए and then three thousand per month के around I think pension secure हो जाती है। तो स्कीम लॉन्च की थी प्रधानमंत्री जी ने नाइन्थ मई टू थाउजेंड फिफ्टीन को कोलकाता वेस्ट बंगाल से, तीनों ही schemes, और इनको अब हो गए हैं पूरे सात साल। सोशल सिक्योरिटी schemes है ना। Okay, so ministry of finance की ये schemes ख़त्म होती हैं। अब हम आते हैं ministry of heavy industry. Heavy industry कौन है minister? Mahendra Nath Pandey ji. Phase two of FAME India scheme, phase two of कौन सी scheme? FAME India scheme will be implemented for a period of five years till which fiscal year? So FAME India योजना के दूसरे चरण को किस वित्तीय वर्ष तक पाँच साल की अवधि के लिए लागू किया जाएगा? Answer is two thousand twenty four March के लिए। तो फेम इंडिया स्कीम पहले तो हमें पता होनी चाहिए, फिर इसका फेज टू है और उसको कब तक के लिए इम्प्लीमेंट किया जाएगा? दो हज़ार चौबीस तक के लिए। मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज ने नोटिफाई किया फेज टू फेम इंडिया का तीन साल के लिए, April nineteen to March twenty twenty two पहले तो, फिर इसको एक्सटेंड कर दिया गया दो साल के लिए और मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के लिए। ठीक है, इस फेज़ के अंदर सेकेंड फेज ऑफ स्कीम के तहत वन थाउजेंड करोड़ को एलोकेट किया गया है चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। What is this FAME? FAME India, what is this FAME? Faster adoption and manufacturing of electric and hybrid vehicles. Okay, so जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आने की कवायद है कि हम कार्बन फ्री और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे आएँ, तो अगर आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल का इंफ्रास्ट्रक्चर लाना है तो चार्जिंग पॉइंट्स भी चाहिए। तो ये जो सेकंड फेज़ है ना फेम इंडिया स्कीम का, ये चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने पे है कि चार्जिंग पॉइंट्स लगाने हैं आपको कई जगह, हाईवेज पे, एक्सप्रेस वेज पे, सिटीज़ में, राइट, तो उसके लिए है। सो सेकेंड फेज़ के लिए वन थाउजेंड करोड़ का आउटले दिया गया है चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए। तो मेनली इनका जो फोकस रहेगा सेकंड फेज का, supporting electrification of public and share transportation, demand incentives के थ्रू और चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के थ्रू। यानी कि इंसेंटिवाइज uh, करना, जो भी डिमांड्स ज़्यादा कर रहे हैं, जो भी हाउसेज हैं जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ ज़्यादा रुझान देंगे उनको और इंसेंटिव्स देना, और दूसरा चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना। ये जो फेज़ टू है फेम इंडिया स्कीम का, उसका ये फोकस है। और फेम इंडिया स्कीम मैंने आपको बता ही दी कि faster adoption and manufacturing of electric and hybrid. Electric यानी पूरी तरह से इलेक्ट्रिक, हाइब्रिड यानी जो अभी कंप्लीटली इलेक्ट्रिक नहीं है, हाइब्रिड मोड पे चल रहे हैं। गवर्नमेंट ने फॉर्म किया था फेम इंडिया स्कीम दो हज़ार पंद्रह में large scale electric vehicle manufacturing वगैरह को बढ़ावा देने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट को मीट आउट करने के लिए। ओके जी, फिर हम आते हैं श्रम एवं रोजगार मंत्रालय यानी ministry of labour and employment. कौन है मिनिस्टर श्रम एंड रोजगार? सोचो सोचो सोचो। भू भूपेंद्र यादव। हमने कहा था ना श्रम भी आपको धरती से ही जुड़ा हुआ करना पड़ता है। हुँ? और बताओ, चलो और बताओ, भूपेंद्र यादव जी और किस चीज़ के यूनियन मिनिस्टर है, कौन सी मिनिस्ट्री के, मतलब दूसरे मिनिस्ट्रीज बताओ जो भूपेंद्र यादव जी के अंडर में आती हैं। तो सबसे पहला देखेंगे सवाल, donate a pension campaign has been launched under which central scheme by the government recently. Donate a pension कौन सी स्कीम के अंडर में सरकार ने इसको लॉन्च किया है? So it has been launched under Pradhan Mantri Shram Yogi Maan Dhan scheme. Shram Yogi Maandhan scheme थोड़े टाइम पहले हमने जब अभी वेंडर्स वाला पढ़ा था, स्वनिधि से समृद्धि, उसमें ये नाम आपने पढ़ा पीएम श्रम योगी मानधन। तो श्रम योगी मानधन क्या है? पेंशन स्कीम है, है ना, वेंडर्स तक, स्ट्रीट वेंडर्स को ये पेंशन से जोड़ने के लिए। अब donate a pension pension campaign जो है वो इसी स्कीम के तहत लॉन्च किया गया है। क्यों? ताकि जो भी एम्प्लॉयर हैं या फिर जो आम जनता है वो अपने अंडर में जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लेबर होते हैं, जैसे कि आपकी काम वाली बाई हो गई, ड्राइवर हो गया, है ना, कुक हो गया, या कोई भी ऐसे अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लोग हैं, आप उनका जो प्रीमियम जाता है ना, हर महीने की जो किश्त जाती है इस स्कीम के तहत, वो आप भर सको। Okay, so this is what this this campaign is all about. Donate a pension, आप उनकी पेंशन का पैसा जो कंट्रीब्यूशन जाएगा वो आप भर दो, और मिनिमम एक साल के लिए भरना होता है, ज़्यादा आप कितना भी भर सकते हो, और बेनिफिट फिर उनको मिल जाएगा, यानी आप उनको प्रीमियम से मुक्त कर रहे हो। So people employer can donate premium contribution to for their immediate support staff. अठारह से चालीस साल के एज ग्रुप के लोगों के लिए एक साल तक आप कंट्रीब्यूशन दे सकते हो। और प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना क्या है? पेंशन स्कीम है ऑर्गेनाइज वर्कर्स के लिए, दो हज़ार उन्नीस में इसको लॉन्च किया गया था, गुजरात से लॉन्च हुई थी ये, ठीक है।
फिर हम आते हैं मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। आज के लिए आखिरी मिनिस्ट्री हम डिस्कस करेंगे, इसके बाद सेकंड पार्ट हम लेकर के आएंगे वीडियो का, रिमेनिंग मिनिस्ट्रीज हम उसमें कवर करेंगे। थोड़ा पढ़ो भले से, लेकिन पक्के तरह से दिमाग में डालो, this is important, है ना। कई बार होता है ना, जब बहुत सारा खाना इकट्ठे खा लोगे तो क्या होगा, वॉमिट आउट करोगे या फिर वो बदहजमी करेगा। सो it's important कि फ्रीक्वेंट इंटरवल्स में, लेकिन उतना ही खाओ जितना बॉडी को रिक्वायर्ड हो। सिमिलरली कंसिस्टेंटली पढ़ो, ऐसा नहीं कि आज बहुत सारा पढ़ लिया और चार दिन तक कुछ नहीं किया तो फिर वो रिजल्ट नहीं शो करेगा। कंसिस्टेंटली पढ़ो पर स्मॉल चंक्स में पढ़ो, राइट। तो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति यानी जल शक्ति मंत्रालय के बारे में देखते हैं कि ये थोड़ा सा कंपेरेटिवली नया मंत्रालय है। दो हज़ार उन्नीस के अंदर इसको मई के अंदर फॉर्म किया गया था। दो डिपार्टमेंट्स, दो मिनिस्ट्रीज को जोड़ करके बनाया गया था, Ministry of Water Resources, River Development, Ganga Rejuvenation and Ministry of Drinking Water and Sanitation. और कौन है यूनियन मिनिस्टर? हाथी, गज, गज से गजेंद्र सिंह शेखावत जी। तो पहला सवाल आप देख रहे हैं, Sujalam two point zero campaign has been launched by which ministry? Sujalam two point zero campaign कौन से मंत्रालय ने लॉन्च की है? आंसर है सुजलम, जल आ गया तो जल शक्ति है, है ना। तो ये जो कैंपेन है ये ग्रे वाटर मैनेजमेंट के लिए लॉन्च किया गया। पूछा जा सकता है कौन से वाटर के लिए, clean water, grey water, black water, तो ग्रे वाटर मैनेजमेंट के लिए। क्या होता है ग्रे वाटर अभी बताऊंगी। कब लॉन्च किया गया? वर्ल्ड वाटर डे पे किया गया, जो कि बाईस मार्च को आता है। तो अगेन वर्ल्ड वाटर डे पूछा जा सकता है because ये इस दिन कुछ लॉन्च किया गया है सरकार द्वारा, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है ये डे, राइट। तो ये भी आप देखेंगे। थीम क्या रही? थीम रही ground water making invisible visible. जो ग्राउंड वाटर वाटर टेबल कम होती जा रही है, इनविजिबल होती जा रही है, उसको विजिबल करना। अब ग्रे वाटर होता है बेसिकली, एक तो होता है क्लीन वाटर, बारिश में, नदियों में, तालाबों में जो पानी होता है। एक होता है ग्रे वाटर जो हम सिंक्स में, शावर्स में, आपने बर्तन धोए उसके बाद जो पानी निकला, हाथ वाथ धोए उसके बाद जो पानी निकला, कपड़े धोए उसके बाद जो पानी निकला, that is grey water. उसको थोड़ा बहुत ट्रीट करके रीयूज़ किया जा सकता है। पेड़ों में पानी दे दो, है ना, या फिर उसको टॉयलेट फ्लश करने के लिए इस्तेमाल कर लो। तो ये ग्रे वाटर होता है जो इतना कंटेमिनेटेड नहीं होता कि रीयूज़ ना किया जा सके, फीकल मैटर नहीं होता इसमें, आपकी आपकी बॉडी का कचरा वगैरह मिक्स नहीं होता है, राइट। और फिर होता है ब्लैक वाटर, जिसको आप वापस यूज़ नहीं कर सकते, जैसे गटर में आपने फ्लश कर दिया उसके बाद वाला जो पानी है, राइट। टॉयलेट्स में हार्श केमिकल्स जो होते हैं, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड मिले हुए हैं, डिटर्जेंट मिला हुआ है, इन सारे पानियों को वापस यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है जी। तो जिसमें ज़्यादा हार्श केमिकल्स नहीं है वो ग्रे वाटर है, जिसमें हार्श केमिकल्स हैं वो ब्लैक वाटर है। तो मैनेज करना ग्रे वाटर को लोगों के पार्टिसिपेशन से, that is Sujalam campaign. Approximately thirty one billion litres of grey water हर दिन इंडिया में जनरेट होता है। अगर इसको प्रॉपरली रीयूज़ करना हम सीख जाएं तो काफ़ी सारा पानी बचाया जा सकता है, ओके। और इसके लिए हर लेवल पे स्ट्रक्चर तैयार किया गया है, क्योंकि मास पार्टिसिपेशन, जहां ग्रे वाटर प्रोड्यूस हो रहा है वहीं उसको रीयूज़ किया जाएगा तो ही ये काम पॉसिबल है, है ना। तो इसके लिए काम मतलब प्लान तो बनाया गया है।
फिर हम आते हैं जल शक्ति अभियान catch the rain twenty twenty two. Jal Shakti Abhiyan, Jal Shakti Abhiyan catch the rain, catch the rain यानी कहीं ना कहीं बारिश के पानी को रोक के रखने की, रेन वाटर को हार्वेस्ट करने की बात हो रही है। एंड ट्वेंटी ट्वेंटी टू वाला ये अभियान है जो हमें देखना है। जल शक्ति अभियान जो है एक्चुअली ये लॉन्च हुआ था टू थाउजेंड नाइनटीन के अंदर, water conservation and water resource management के लिए, ठीक है। फिर इसका दायरा थोड़ा बढ़ाया गया। पहले तो क्या था, वाटर को कंजर्व करो, वाटर रिसोर्सेज को मैनेज करो, जैसे तालाब पोखर वगैरह उनको मैनेज करो, है ना, और जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग वाटर है उसको ढंग से यूज़ करो, लाइक that. फिर इसका स्कोप बढ़ाया गया और इसको जल शक्ति अभियान कैच the rain नाम से आ, लाया गया। Catch the rain where it falls when it falls, ये इसका थीम रखा गया। यानी जब बारिश हो रही है, मॉनसून वाला जो पूरा टाइम होता है, उस दौरान जो पानी बहुत सारा आ रहा है उसको मैनेज करो, ये दायरा भी इसमें ऐड कर दिया गया। अब इसी जल शक्ति अभियान कैच the rain का ट्वेंटी ट्वेंटी टू का ये पूरा कैंपेन आगे बढ़ा है, थर्ड सीरीज, और इसको मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू में लॉन्च किया गया। सारे ब्लॉक्स, डिस्ट्रिक्ट के जितने भी ब्लॉक्स होते हैं रूरल अर्बन एरियाज़ में, उनमें, और ट्वेंटी नाइन्थ मार्च से थर्टीएथ नवंबर तक ये चलेगा, प्री मानसून से पोस्ट मानसून पीरियड तक, ठीक है। मतलब पोस्ट तो क्या, रिट्रीविंग, जब रिट्रीट हो रहा होता है, मानसून जा रहा होता है इंडिया से, तो प्री मानसून से लेके मानसून पीरियड तक का जितना भी पानी आप उसको ढंग से मैनेज कर सको, इकट्ठा कर सको, ठीक है जी। और लास्टली हम आते हैं अटल भूजल योजना। अटल भूजल योजना ये भी जल शक्ति के अंडर में मिनिस्ट्री में आती है। इसको अटल जल भी बोलते हैं, अटल भूजल योजना या अटल जल। सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंडर में आती है। ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट करना कम्युनिटी पार्टिसिपेशन से। अब देखिए, पहले जो हमने देखा था that was more to do with rain water, अब ये ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट, तो भू जल, जमीन के अंदर वाला जल, ठीक है। लॉन्च किया गया था पच्चीस दिसंबर ट्वेंटी नाइनटीन को। Twenty fifth December is the, क्या है पच्चीस दिसंबर को ऐसा खास? अटल जी से जुड़ा हुआ है, है ना, उनकी बर्थ एनिवर्सरी पड़ती है। सो uh, इसको सात स्टेट्स में सिलेक्टिवली अप्लाई किया जा रहा है, हरियाणा, राजस्थान, यू पी, एम पी, गुजरात, महाराष्ट्र और कर्नाटका। मेन काम क्या है कि भाई पूरा डिटेल प्लान चॉकआउट करो कि जो हमारा ग्राउंड वाटर है वो अभी कितना हमने यूज़ कर रखा है, कैसे उसको और बेटर यूज़ कर सकते हैं, कंजर्व कैसे कर सकते हैं, है ना, और उसके यूज़ को कम कैसे किया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें कम्युनिटी पार्टिसिपेशन से इसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश चलती रहती है। सो this is भूजल योजना, अटल भूजल योजना। कितने स्टेट्स में? सेवन स्टेट्स में। सेवन स्टेट्स का नाम हमें पता होना चाहिए।
ठीक है, एंड विद this आज का सेशन तो होता है ओवर, लेकिन अभी Central Government Schemes पूरी नहीं हुई हैं क्योंकि सारे मंत्रालय अभी हमने कवर नहीं किए हैं। एक और पार्ट में लेकर के आऊँगी। आज है थर्सडे, सो फ्राइडे और most probably latest by Saturday आपको मिल जाएगा। और इन दोनों ही पार्ट्स का एक सिंगल पी डी एफ आपको parcham classes डॉट इन पे भी मिल जाएगा। और एक डिस्क्लेमर मैं यही बता दूं कि अगर आप S S C का एग्ज़ाम अपकमिंग या अगले साल का प्लान कर रहे हो और अगर सोच रहे हो थोड़ा बहुत भी कोर्स लेने का, तो अभी ले लीजिएगा, because अक्टूबर से प्राइसेस रिवाइज होने के हैं। तो ये मैंने आपके हित में ये जानकारी दे दी है। ऑल्दो डिस्काउंट्स आते रहते हैं from time to time, but still थोड़ा बहुत छोटा मोटा ही सही, बट थोड़ा सा रिविजन आ जाएगा। ठीक है जी, on this note I take your leave, see you very soon, tata, bye bye.